करोड़ों का कर्ज भी हो जाएगा माफ, बस हनुमान मंदिर में चढ़ा दें ये एक चीज। नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। दोस्तों, कर्ज कितना भी बड़ा क्यों ना हो, जल्दी उतर जाएगा। अगर आप इन उपायों में से कोई भी एक उपाय करते हैं तो निश्चित तौर पर आप ऋण मुक्त हो जाएंगे। दोस्तों, कर्ज या ऋण का सर पे होना जिंदगी को मुश्किल में डाल देता है। कर्ज मुक्त जीवन ही सबसे खुशहाल जीवन होता है। कर्ज लेना जितना आसान होता है, कई बार उसे चुकाना उतना ही मुश्किल हो जाता है। कई बार तो कर्ज लेने के बाद उसे लौटाना भारी पड़ जाता है और पूरी जिंदगी कर्ज चुकाते चुकाते खत्म हो जाती है। किसी भी व्यक्ति के लिए कर्ज बहुत बड़ी समस्या होती है। कर्ज में डूबा हुआ व्यक्ति सदैव चिंता में रहता है। कर्ज होने पर उसके परिवार को सदैव कष्टों का सामना भी करना पड़ता है। कर्ज की वजह से मानहानि, पैसों की तंगी और पारिवारिक कलह झेलने पड़ते हैं। कर्ज में डूबा हुआ व्यक्ति अपने और अपने परिवार के लिए मुसीबत खड़ी कर देता है। कर्ज लेते वक्त ही समस्या के बारे में सोचने की और सावधानियां बरतने की आवश्यकता होती है, नहीं तो इन मुश्किलों को टालना नामुमकिन सा लगने लगता है। हमेशा ध्यान रखें, आप मंगलवार या शनिवार को कभी भी भूल से कर्ज ना लें, क्योंकि इस दिन लिए गए कर्ज को उतारने में बहुत सी दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। साथ ही शनिवार को लिया गया कर्ज कभी उतरने का नाम ही नहीं लेता। शनिवार के दिन ना तो कर्ज अथवा लोन लेने के लिए आवेदन करें और ना कर्ज के पेपर पर हस्ताक्षर करें। चर लग्न जैसे मेष, कर्क, तुला और मकर में कर्ज लेने पर वह शीघ्र ही उतर जाता है, लेकिन चर लग्न में कर्ज देने वाले को नुकसान होता है। कर्ज लेते समय चर लग्न से पांचवें और नौवें भाव में शुभ ग्रह हो और आठवें भाव में कोई भी ग्रह ना हो, वरना कर्ज बढ़ता ही चला जाएगा। आठ अंक या आठ मूलांक शनि का माना जाता है, तो आठ, सत्रह और छब्बीस तारीख को कर्ज कभी ना लें। इन तारीख को लिया गया कर्ज आपके जीवन को मुश्किलों में डाल देता है। साथ ही ध्यान रखें कि कर्ज या लोन के आवेदन पे काली स्याही से हस्ताक्षर ना करें, इसे अशुभ माना जाता है। ऐसा कर्ज जल्द आपका पीछा नहीं छोड़ता है। कोशिश करें कि कर्ज यदि आपको लेना ही हो तो सोमवार, बुधवार या शुक्रवार के दिन ही कर्ज लें। इन दिनों पर लिया गया कर्ज बहुत जल्दी उतर जाता है, क्योंकि इस कर्ज को चुकाने में कोई बड़ी दिक्कतों का सामना नहीं करना पड़ता। कर्ज के लिए आवेदन और हस्ताक्षर करते समय अपना मुख उत्तर दिशा की तरफ रखें। साथ ही उस समय हमेशा ईश्वर का स्मरण भी करें। ईश्वर को कहें कि हे प्रभु, यह धन भी आपका है और मैं भी आपका हूँ, इसको चुकाने में भी आपकी ही सहायता मुझे चाहिए। ऐसा करने से कर्ज से जल्दी छुटकारा मिल जाता है। लेकिन कई बार कर्ज में व्यक्ति बुरी तरीके से फंसता चला जाता है और इसके चलते कोर्ट कचहरी के मामलों में भी उलझ जाता है। अगर ऐसा कुछ हो जाए तो ऐसे में आप कुछ उपाय जरूर कर लें। वैसे कर्ज से मुक्त होना आसान नहीं है, लेकिन कठिन भी नहीं है। कर्ज कितना भी बड़ा क्यों ना हो, जरूर उतर जाएगा। तो आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कर्ज मुक्ति के कुछ आसान उपाय। कुछ उपाय पान के पत्तों को लेकर होते हैं। पान को हिंदू धर्म में लगभग सभी कार्यों में शुभ माना जाता है। स्कंद पुराण के अनुसार समुद्र मंथन के समय पहली बार पान के पत्ते का प्रयोग किया गया था। तभी से यह पत्ता हर शुभ कार्य में इस्तेमाल होने लगा। पूजा पाठ से लेकर किसी भी शुभ कार्य में पान के पत्ते को जरूर शामिल किया जाता है। ज्योतिष और वास्तुशास्त्र के उपायों में इसे बेहद प्रभावशाली माना गया है। माना जाता है कि बुध ग्रह का पान से गहरा नाता है। यह धन की मुश्किलों को भी दूर करता है। अगर आप कर्ज में बुरी तरीके से डूब चुके हैं, निकलने का कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा, हर कोशिश करने के बाद भी कर्ज उतारने में असफलता ही मिल रही है, तब पान के पत्ते का ये उपाय आपके जीवन की मुश्किलों को दूर कर देगा। उपाय करने के लिए एक साबुत पान जो कहीं से कटा फटा ना हो, अर्थात पान का साफ सुथरा पत्ता ले, पत्ते का डंठल निकाल दे, हरे रंग का ताजा पत्ता आपको लेना है। उसके बाद उस पर दो लौंग और एक इलायची रखें। अब इस पत्ते को मोड़ कर पान का बीड़ा बनाएं और मंगलवार को शाम के समय स्नान आदि करके स्वच्छ वस्त्र धारण करके हनुमान जी के मंदिर में जाएं और उन्हें यह पान का बीड़ा अर्पित कर दें और वहीं बैठ करके एक पाठ ऋण मोचन मंगल स्तोत्र का अवश्य करें। तीन महीने तक लगातार हर मंगलवार को यह उपाय करें। किसी मंगलवार को यदि आप खुद नहीं कर पाते हैं तो आपके बदले में आपके नाम से कोई और भी इसको कर सकता है, लेकिन ध्यान रहे कि इस दिन तामसिक पदार्थों का सेवन ना करें, सात्विकता बनाए रखें। जल्दी ही कर्ज चुकने के रास्ते बनते नजर आएंगे और आसानी से आप ऋण मुक्त हो जाएंगे। याद रखें, हनुमान जी की शरण में जो आ गया हनुमान जी उसका बेड़ा पार लगा देते हैं, आपकी सारी मुश्किलें खत्म कर देते हैं। अब एक दूसरा उपाय भी आप नोट कर लीजिए। कई बार ऐसी परिस्थिति आ जाती है कि कर्ज लेने के बाद मुश्किलें बढ़ जाती हैं, आमदनी और किस्तों का मेल नहीं बैठ पाता, ना पर्याप्त धन आता है, ना कार्यों में आने वाली रुकावटें कम होती हैं। जब संकट आता है तब कई बार अपने चार साथियों को भी साथ लेकर के आता है। नौकरी व्यवसाय में उसी समय दिक्कतें आनी शुरू हो जाती हैं, पैसे कहीं फंस जाते हैं, शुभ कार्यों में अड़चन आती है, सगे संबंधी मुंह फेर लेते हैं, लगता है कि आप चारों ओर से घिर चुके हैं। तब ऐसे में एक छोटा सा उपाय जरूर करके देखें। इस उपाय के लिए भी आपको एक पान का पत्ता लेना है, साबुत ताजा हरे रंग का पत्ता लीजिए, डंठल हटा दीजिए, इस पत्ते के चिकने साइड को नीचे कर दें और खुरदरे साइड को ऊपर करें। उस खुरदरे साइड पर दो लौंग रखें। अब सावधानी से दोनों हाथों से उस पत्ते को उठाकर बहते हुए पानी में प्रवाहित करें। हाथ जोड़कर ईश्वर से प्रार्थना करें, जो आपके काम में रुकावट आ रही है, जो जो आपके जीवन में मुश्किलें आ रही हैं, वो इस पान के पत्ते के साथ बह जाए। वह बहता हुआ पानी आपके तमाम परेशानियों को अपने साथ बहा ले जाएगा। जल्दी ही परेशानियां दूर हो जाएंगी, कार्यों में सफलता मिलनी शुरू हो जाएगी, हर संकट से बाहर निकलने का रास्ता सामने दिखने लगेगा। बहुत ही कारगर उपाय है, जरूर आजमा करके देखें। और एक उपाय जो आप नवरात्रि में कर सकते हैं, आपके ऊपर यदि कर्ज बढ़ता जा रहा है तो आप नवरात्रि में नौ दिन तक रोज पान के पत्ते पर सिंदूर से माता दुर्गा का बीज मंत्र ह्रीम लिख करके माँ दुर्गा को अर्पित कर दें और नवमी के दिन वाले पान के पत्ते को अपनी तिजोरी में रख दें। ऐसा करने से आपको धनागमन के अनेक रास्ते मिलेंगे और धनागमन में आ रही बाधाएं भी दूर होंगी। और एक छोटा सा उपाय आप नोट कर लीजिए, क्योंकि उपाय बताने वाला हूं तो बताने में कंजूसी नहीं करूंगा। इस उपाय को आप खुद या कोई भी आपके घर का सदस्य, कोई महिला सदस्य भी आपके बदले में कर सकती है, लेकिन महिलाएं हनुमान जी को छुए नहीं, इस बात का खास ख्याल रखें।
ऋण मुक्ति के लिए मंगलवार की रात को एक विशेष उपाय किया जाता है। उपाय वाले दिन समुद्री नमक का सेवन नहीं करना चाहिए। इस दिन बिना लहसुन प्याज का खाना खाएं। रात्रि में स्नान के बाद 11 से 1 बजे के बीच में आपको यह उपाय करना है। रात के समय चारों ओर शांति होती है और आप प्रभु से आसानी से जुड़ पाते हैं। घर में आप हनुमान जी के सामने आसन लगाकर बैठ जाइए, दीपक जलाइए और हनुमान जी को लाल पुष्प अर्पित कीजिए और फिर 11 बार हनुमान चालीसा का पाठ करें। यह प्रयोग आपको नियमित रूप से कम से कम 11 मंगलवार तक करना है। आपको जल्द ही कर्ज से छुटकारा मिल जाएगा। पुरुष मंगलवार के दिन दक्षिण मुखी हनुमान जी को सिंदूर अर्पित करें, महिलाएं लाल पुष्प अर्पित करें। घर में 3 बार सुबह शाम शंख जरूर बजाएं और प्रभु से ऋण मुक्ति की प्रार्थना जरूर करें। आसान सा पर बहुत ही प्रभावशाली है यह उपाय। कर्ज मुक्ति के लिए कुछ और भी आप उपाय कर सकते हैं, जैसे आप ऋण मोचन मंगल स्तोत्र का पाठ करिए या कनक धारा स्तोत्र का पाठ रोज नियमित रूप से करेंगे तो भी कर्ज से मुक्ति मिल जाएगी। कर्ज की समस्या आपको परेशान नहीं करेगी। उपायों के साथ ही मेहनत, लगन और नियमितता कर्ज उतारने में बहुत ही सहायक होती है। अतः आप मंगलवार के दिन थोड़ा ही सही कर्ज उतारने की कोशिश जरूर करें। थोड़ा थोड़ा नियमित रूप से आप कर्ज चुकता करते जाएंगे तो आसानी होगी। छोटी रकम ही सही, लेकिन कर्ज चुकता करने के लिए अलग से निकाल करके रख दें या चुकता करें, कर्ज जल्दी उतर जाएगा। आज के लिए बस इतना ही और मैं आशा करता हूं कि ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो कमेंट बॉक्स में जय हनुमान अवश्य लिखें। धन्यवाद।